Good morning, good morning, good morning students, कैसे हो? बड़े मजे में हो, बढ़िया हो, कैसा चल रहा है? सो, आज हम करने वाले हैं second part of metallurgy. Metallurgy के अंदर हमने किया था, हमने कर लिया था extraction of metal from heat, हमने कर लिया था एक्सट्रैक्शन ऑफ सिल्वर, हमने कर लिया था एक्सट्रैक्शन ऑफ मर्क्यूरी, और हमने कैल्सिनेशन और रोस्टिंग के बारे में कर ली थी। और आज हम करने वाले हैं auto reduction and remaining part of the metal metallurgy. ठीक है, सो, कैसे हो? बिल्कुल ठीक ठाक हो, बढ़िया हो, मजे में हो? हम्म हम्म ओके ओके ओके, सारे के सारे अपना ध्यान रखने हैं। श्रीमुन मोहंती बेटा कैसे हो? बढ़िया, लेकिन स्पैम मत करो बार बार एक ही चीज को लिखकर। गुड मॉर्निंग बेटा Ashwini, good morning Shefali, good morning C two Roy, good morning Shagufta, good good morning ओरी बेटा Anastasia Haywood, which country are you from? You are saying good evening. Good morning Tejasvi, good morning everybody, good morning, good morning. मैं ठीक हूँ बेटा। अश्विनी ठाकुर सब ठीक है बेटा। इसको बार बार स्पैम मत करो बेटा, एक ही मैसेज को बार बार, बाकियों का फुर्सत नहीं मिलता। <laughs> मेडिको बॉय, हाँ भूत अंकल, ठीक है बेटा, भूत भतीजे। अगर मैं भूत अंकल हूं तो आप भूत भतीजे हुए ना। चलिए चलिए, anyway let's start with the extraction of metals and now we are going to talk about. सबसे पहले अपने बारे में बता दूं, my name is Anoop Vashishtha, MSc in chemistry from University of Delhi. तेईस साल का टीचिंग एक्सपीरियंस है and now I am going to share this experience with you. ठीक है, ध्यान से पढ़ाई करना बेटा, बिल्कुल ध्यान से मेरी बातों को सुनते चले जाना। These things are very important. आपकी हर क्वेश्चन को आराम से आप करते चले जाओगे। मैं एक सजेशन दूंगा, मेरा लेक्चर खत्म होने के बाद, आज का लेक्चर खत्म होने के बाद, आज का आज के ये चैप्टर लेकर इसके क्वेश्चन जरूर कर लेना। अगर आप करोगे तो आपको पता चल जाएगा आपको कितना समझ में आया, कितना समझ में नहीं आया और क्या रह गया। Is that clear? ठीक है, 2023 बहुत जल्द स्टार्ट होने वाला है बेटा, इनफैक्ट स्टार्ट हो भी चुका है दिशा बैच के through. Now we are having NEET live daily, subscribe कीजिए इसको। हमारा 1.05 मिलियन सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। अब हमारा टारगेट यह है कि बहुत जल्द हम 2 मिलियन सब्सक्राइबर तक पहुंच जाएं। आपका हेल्प रहा तो हम बहुत जल्द 2 मिलियन सब्सक्राइबर तक पहुंच जाएंगे, ठीक है ना। So let's talk about the Telegram channel. Telegram channel is Unacademy NEET underscore official, और इस टेलीग्राम चैनल में आपको सारी की सारी इंफॉर्मेशन मिल जाती है, सारी की सारी बातें पता चल जाती हैं। And India's best educators are there on Unacademy subscription. यहां पर हम बात करते हैं इसकी best of the best educator. और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि unacademy सब्सक्रिप्शन में आपको जब आप सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको सारे एजुकेटर्स की सारी क्लासेस की अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाती है। Yes, that is the most important. सारे एजुकेटर, सारी क्लासेस, अनलिमिटेड एक्सेस। आप अपनी पसंद के एजुकेटर की क्लासेस बहुत आराम से अटेंड कर सकते हैं, जितनी चाहे अटेंड कर सकते हैं, जितनी मर्जी बार अटेंड कर सकते हैं, पुरानी कर सकते हैं, नहीं कर सकते, आने वाली और हो चुकी सारी क्लास क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। मेरे साथ जुड़े रहिए unacademy dot com slash at the rate Anoop Vashishtha पर। यहां पर आपको मेरी सारी की सारी स्पेशल क्लासेस और प्लस कोर्सेज के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। हमारा सारा के सारा एनटीए अभ्यास टेस्ट हो रहे हैं और आज हम करने वाले हैं What are we going to do today? We are going to do the exemplar questions. आज हम एग्जाम्पलर के क्वेश्चंस करने वाले हैं, ठीक है, साढ़े सात बजे। और आज हमारी साढ़े तीन बजे एक स्पेशल क्लास है about the reaction of alkyl halides with metals, ठीक है, मेटल्स के साथ रिएक्शन ऑफ अल्काइल हैलाइड्स के रिएक्शन है और साथ ही साथ हमने एराइल हैलाइड के रिएक्शन करने वाले हैं स्पेशल क्लास पर आज साढ़े तीन बजे। तो स्पेशल क्लास आज, आज साढ़े तीन बजे आप अटेंड कर सकते हैं। We have the nurture batch for NEET 2023. We have a bumper offer going on जिसके अंदर आपको मिल जाते हैं 12 मंथ के साथ 3 मंथ्स फ्री, 24 मंथ्स के साथ 4 months free. That is the best offer you can get. जल्द से जल्द ले लीजिए। इसमें इंश्योर हो जाएगा कि आपके 2022 और 2023 के एग्जाम तक आपको unacademy का सब्सक्रिप्शन चलता रहे। So that's what we have as a bumper offer. और सबसे अच्छी बात यह है कि we are even having the loan options. हमारे पास लोन ऑप्शंस हैं जो आप यूज कर सकते हो। This is what we have as the loan options. यहां पर हमारे पास फाइनेंशियल असिस्टेंस भी है। And we have the Unacademy Combat every Sunday. Every Sunday हमारा unacademy Combat है जिसके अंदर आपको मिल सकती है 100% तक स्कॉलरशिप, यानी कि unacademy आपको हर तरीके से हेल्प करता है अपनी टारगेट को अचीव करने के लिए। Unacademy चैम्प्स नाइन्थ मई को 2021 को, आज क्या तारीख है? आज 7 तारीख है, तो नाइन्थ मई यानी कि आज है फ्राइडे, यानी कि Sunday, Sunday, Sunday. Personal mentorship from top educators, scholarship and prizes, and you can enroll for free. This is the gateway to NEET UG 2021. Wow. 100 percentile in IIT JEE Mains, crack NEET UG 2021 with Unacademy Champs. बहुत इंपॉर्टेंट चैम्प्स बैच है। पर्सनल मेंटरशिप मिलेगी। फोर मेंटर्स कौन कौन से? Doctor Anand Mani, Vishal Vivek Tiwari, Mahendra Singh, Anurag Tiwari and Ritu Ratewal. So these are the mentors that you have for this particular beautiful session. ठीक है। Panel 1 mentors, Prateek Jain, Ramesh Sharda, Doctor Amit Gupta, Sandeep Naudiyal, Ajay Kumar Mishra, Shubhkaran Chaudhary. Panel 2 mentors, Ashish Diwan, Chandramouli Maurya, Doctor S K Singh, Nishant Varshney, Kaushal Nama and Saurabh Sharma. And panel 3 mentors are Mayank Joshi, Girja Shankar Tiwari, Pranav Pundrik, Pankaj Talwar, Ravi Prakash and Ashish Bansal. So these are the best of the best panels. So you have the so many panels. जल्द से जल्द ज्वाइन कीजिए चैम्प्स। एंड हाँ, अगर वो पूछते हैं कोई कोड तो use the code AV live. तो चलिए हम Extraction of Metals की बात करते हैं। हम बात कर रहे थे मेटलर्जी की और यहां पर हमारे पास एक छोटी सी पॉजिटिव थॉट है, कठोर परिश्रम कभी विफल नहीं होता। Hard work never goes waste, it always pays. अगर आपको लगता है कि आप अनसक्सेसफुल हुए हैं तो भी आप बहुत कुछ सीख जाते हैं, तो इसलिए कभी भी हार्ड वर्क से पीछे मत हटिए, हार्ड वर्क ऑलवेज पेज। ठीक है, हमने extraction of the metal from the concentrated ore की बात शुरू कर दी थी। हमने कहा था, यानी कि पहला स्टेप हमारे पास था to convert it to oxide, दूसरा था हमारा reduction of the oxide to the metal. ये हम कर चुके हैं। हल्का सा Recap, calcination के बारे में हमने बात की थी। कैल्सिनेशन कहां पर यूज होता है? Calcination involves heating, it removes the volatile matter which escapes leaving behind the metal oxide. Volatile matter को रिमूव करने के लिए यूज हो जाता है, ऑक्साइड, हाइड्रोक्साइड को और कार्बोनेट को ऑक्साइड में कन्वर्ट करने के लिए यूज हो जाता है। Then we have the roasting. Roasting को हम करते हैं heated in a regular supply of air in a furnace at a temperature below the melting point of the metal and ore. तो यहाँ पे हमारे पास हम ओर को या मेटल को मेल्ट नहीं करते, इनको यहाँ पर ये मेनली रोस्टिंग यूज होता है सल्फाइड ओर्स के लिए, सल्फाइड को ऑक्साइड में कन्वर्ट करने के लिए। ये है रिवर्बरेटरी फर्नेस का डायग्राम। मैंने आपको एक अलग डायग्राम बना के दिया था, that was the old reverberatory furnace. ये मॉडर्न रिवर्बरेटरी फर्नेस का भैया डायग्राम हमें समझ में नहीं आता, हम आपको दूसरा डायग्राम बना के दे देंगे, ठीक है। Reduction of the oxide to the metal की बात करते हैं। Now we are going to get along with reduction of the oxide to the metal. यहां पे मैंने आपको बता दिया था कि अगर हमारे पास मेटल्स की बात करते हैं तो हमारे पास मेटल्स के अंदर हमारे पास अलग-अलग मेटल्स हैं और अलग-अलग मेटल्स के लिए हम अलग-अलग तरीके इस्तेमाल करते हैं। तो यहां पर मैंने आपको सारे के सारे मेटल्स लिख कर दिए थे। एक मिनट, ये कहा, ये नहीं, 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 मैं कुछ और देखने लगा था, ठीक है। So let's talk about the metals. मैंने आपको मेटल्स की एक लिस्ट बना के दी थी, फिर से मैं वो लिस्ट बना देता हूं अगर आपने कल की क्लास में मिस कर दी है। हमारे पास है lithium, potassium, barium, calcium, sodium, magnesium, aluminium, zinc, iron, nickel, tin, lead. यहां पे हमारे पास है hydrogen, then we have copper, mercury, silver, platinum, gold. So that was the sequence I gave you yesterday. ठीक है, अब इसके अंदर मैंने आपको बताया था कि these are formed in elemental, इनके अंदर कोई रिडक्शन की जरूरत नहीं होती, these are found in elemental state. तो यहां पे हमें किसी रिडक्शन की जरूरत नहीं होती। इसके बारे में मैंने आपको बताया था कि इसके अंदर हम हीट से रिड्यूस कर सकते हैं, हीट ही इसकी काफी होती है इसके ऑक्साइड को मेटल में कन्वर्ट करने के लिए। That's we have done in the last class, yesterday's class. अगर आपने मिस किया है तो उसको देख लीजिएगा, ठीक है। यहां पर जब हम लेड और कॉपर की बात करते हैं तो यहां पर हमने बात की थी ऑटो रिडक्शन की, और मैंने ऑटो रिडक्शन की या फिर सेल्फ रिडक्शन की डेफिनेशन दे दी थी। ये सेल्फ रिडक्शन ऑटो रिडक्शन का मतलब ये है कि one part of the ore becomes the oxidising agent while the other part of the ore becomes the reducing agent. तो इस वजह से हम मेटल को उसके ओर से एक्सट्रैक्ट कर पाते हैं, ठीक है। We are able to extract the metal from its ore without the use of any other reducing agent. तो ये हमारे पास आ जाता है जिसे हम कहते हैं the Auto reduction. अब चलिए अब हम इस ऑटो रिडक्शन के बारे में बात करते हैं। Let us have a little detail about auto reduction. ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इसके बारे में मुझे नहीं पता। देखो अब क्यों, अब तो ये भी बात चल रही है कि शायद ट्वेल्थ क्लास के बोर्ड एग्जामिनेशन भी कैंसिल कर दिए जाए, maybe, but it is not a compulsion, हो सकता है नहीं भी हो सकता। लेकिन बोर्ड एग्जामिनेशन के अंदर आता है तो ये वाला क्वेश्चन पूरा प्रॉपरली आ जाता है। Give the explanation of auto reduction of aluminium या फिर एक्सट्रैक्शन ऑफ एल्यूमिनियम को पूरा डिस्क्राइब करने के लिए आ जाता है। तीन, तीन नंबर का क्वेश्चन हो सकता है, मेरे ख्याल से ये चैप्टर भी तीन नंबर का है, अ, अगर कटा हुआ नहीं है तो ठीक है, लेकिन एंट्रेंस एग्जामिनेशन के अंदर इसका क्वेश्चन आ सकता है। अब ऑटो रिडक्शन की बात करते हैं तो चलिए सबसे पहले हम इस प्रोसेस को जब हम बोलते हैं ना तो इस प्रोसेस को बेसेमराइजेशन भी बोला जाता है। ऑब्वियसली जब बेसेमराइजेशन की बात करेंगे तो bessemerization is taken in a Bessemer's furnace, और Bessemer's furnace is the modern reverberatory furnace. अब इस मॉडर्न रिवर्बरेटरी फर्नेस में क्या होता है, हमारे पास ये है ऐसे, ठीक है, ये इसके ऊपर ढक्कन लगा हुआ है, ठीक है, यहां पर हमारे पास ओपनिंग है, clear, there we have the opening, ठीक है। अब यहां पर हमारे पास है एक platform, here we have the platform, ठीक है। अच्छा, अब इसके अंदर इसको तो मैं बंद कर देता हूं। यहां से हमारे पास ये इनलेट ऑफ एयर है, यहां हमारे पास फ्यूल है, ठीक है, इस प्लेटफॉर्म के ऊपर ओर है, और हम क्या करते हैं, यहां ओपनिंग है, ठीक है, this is an opening here, यहां पर इस तरीके से लगे होते हैं ये ऐसे ना। अब जब ये फ्लेम राइज करती है तो ये यहां पे जो कैप लगी हुई है ना, इस कैप से स्ट्राइक करके नीचे ओर को स्ट्राइक करती है। तो यहां पर भी अभी भी वही है कि यहां पर भी flame and hot gases are going to come in contact with the ore but not the fuel itself. यहां पे आप इस फ्यूल को बर्न किया जाएगा, यहां से आप एयर की सप्लाई को कंट्रोल कर सकते हैं।
ये जो ओपनिंग है ना, यहां पर दो ओपनिंग होती है, एक ओपनिंग यहां पर है, एक ओपनिंग इसके ऊपर है, स्लाइटली ऊपर, ठीक है। ये जो दूसरी ओपनिंग है ना, this second opening is for the movement of slag. अभी मैं आपको बताता हूं स्लैग क्या होता है, ठीक है। ये यहां पे हमारे पास दो ओपनिंग है, this is for the molten metal, तो यहां से मोल्टन मेटल निकल जाता है, यहां से स्लैग निकल जाता है, और ये हमारे पास पूरा का पूरा सिस्टम है बेसेमर्स फर्नेस का या बेसेमराइजेशन का। अब जैसे कि अब हम कॉपर की बात करते हैं, let's talk about the copper. होता क्या है कि यहां पे हमारे पास सारा का सारा ओर पड़ा हुआ है, this is the ore we have. यहां पे हमारे पास सारा का सारा ओर भरा हुआ है, ये ओर है यहां पर, ठीक है, okay. This ore is cuprous sulphide. ये जो ओर हमारे पास मेनली है ये क्यूप्रस सल्फाइड है, C U two S, C U two S, ठीक है। इस क्यूप्रस सल्फाइड को हम रिएक्ट करवाते हैं ऑक्सीजन के साथ, ठीक है, that is air. यहां से एयर आती है, एक्सेस ऑफ एयर है, यहां पर हमारे पास एयर के साथ रिएक्ट करता है, क्यूप्रस सल्फाइड ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है और ये क्यूप्रस ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है अलॉन्ग विद सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है। ये सल्फर डाइऑक्साइड यहां से निकलता है, this is the waste gases. अब यहां पर एक बात का ध्यान रखना, एक छोटी सी इंफॉर्मेशन है, इन वेस्ट गैसेस को ना एनालाइज किया जाता है, इसके अंदर देखा जाता है कि आखिरकार इस वेस्ट गैस का कंपोजिशन क्या है। This is analysed spectroscopically, तो पता चल जाता है कौन कौन सी गैसेस कितनी आ रही है। अब ये बात तो बहुत सीधी सी है कि जैसे जैसे रिएक्शन चलता चला जाएगा यहां पर सल्फाइड का अमाउंट कम होता चला जाएगा, और जैसे जैसे सल्फाइड का अमाउंट कम होता चला जाएगा इस गैस के अंदर सल्फर डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन भी कम होता चला जाएगा। तो हम यहां पे सल्फर डाइऑक्साइड के कंसंट्रेशन से यह अंदाजा लगा सकते हैं कि यहां पर सल्फाइड कितना बचा है। तो ये रिएक्शन हम तब तक प्रोसीड करते हैं जब तक two third, two third of copper sulphide oxide में कन्वर्ट नहीं हो जाता। टू थर्ड, ये बात ध्यान रखना, दो तिहाई कॉपर सल्फाइड कॉपर ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है। फिर उसके बाद क्या करते हैं, एयर की सप्लाई को लिमिटेड कर देते हैं, रोक देते हैं, यानी कि अब शुरू हो जाता है कैल्सिनेशन। पहले हमने रोस्टिंग की, अब हम कैल्सिनेशन कर रहे हैं। अब जब कैल्सिनेशन करेंगे तो एयर का सप्लाई तो रुक गया है। अब होता यह है कि ये जो कॉपर ऑक्साइड बना था इस रिएक्शन में, पहले रोस्टिंग के अंदर, ये कॉपर ऑक्साइड एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के तरीके से वर्क करना शुरू कर देता है, और ये जो कॉपर सल्फाइड बच गया था, one third amount of copper sulphide जो बच गया था, वो रिड्यूसिंग एजेंट बन जाता है। ये आपस में ही रिएक्ट कर जाते हैं, तो one part of the ore becomes the oxidising agent, ये बन जाता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, और ये बन जाता है रिड्यूसिंग एजेंट।
और ये आपस में ही रिएक्ट कर जाते हैं। और जब ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट के तौर पर ये आपस में रिएक्ट करते हैं तो ये बना देता है कॉपर और साथ में बन जाता है सल्फर डाइऑक्साइड। तो here what you can see is कि one part of the ore itself becomes the oxidizing agent and while the other part of the ore becomes the reducing agent. तो ये हमारे पास बन जाता है ऑटो रिडक्शन या फिर सेल्फ रिडक्शन। अब यहां पर ये जो कॉपर बनता है ना, इसके अंदर सल्फर डाइऑक्साइड के ना वो बन जाते हैं बबल्स, ठीक है। तो ये बन जाता है बबल्स की वजह से इसके ऊपर छाले पड़ जाते हैं, छालेदार कॉपर बन जाता है, ये ब्लिस्टर्ड कॉपर बन जाता है। इसे ब्लिस्टर्ड कॉपर भी बोलते हैं, इसे बेसेमराइज्ड कॉपर भी बोलते हैं। This is what we have as blistered copper, ठीक है, और bessemerized copper. तो this is what we have as the process called bessemerization. यही प्रोसेस हम लेड के लिए भी यूज कर सकते हैं। हमारे पास है लेड सल्फाइड, लेड सल्फाइड को हम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो ये बन जाता है। प्रोसेस बिल्कुल यही का यही है। फिर यहां पर ये जो लेड ऑक्साइड बना है, this becomes the oxidizing agent along with lead sulphide which becomes the reducing agent, और हमारे पास बन जाता है lead along with sulphur dioxide. तो यहां पर हम लेड के लिए और कॉपर के लिए इस ऑटो रिडक्शन प्रोसेस को यूज कर लेते हैं, बेसेमराइजेशन प्रोसेस को यूज कर लेते हैं। Is that clear? So that is what we have as bessemerization process. That is what we have as a, a Sheikh, जो भी है ये मुस्ताफियालम, ठीक है बेटा, मैंने आपको देख भी लिया और आपको ब्लॉक भी कर दिया। Okay, bye bye, take care. Okay बेटा, जो भी हमें यहाँ पे डिस्टर्ब कर रहा है, we are getting them blocked. और हाँ, मैं अभी आपसे भी यही कहूंगा कि अगर कोई आपको डिस्टर्ब करता है उसको जवाब देने की जगह सीधा सीधा ब्लॉक कर दीजिए, या फिर मैं तो आपको यही सजेस्ट करूंगा आप चैट ही ऑफ कर दीजिए, क्योंकि आपको तो कोई प्रॉब्लम है नहीं। अगर आपने कोई डाउट मुझसे पूछना तो जरूर आप चैट यूज कर लीजिए, अदरवाइज आपको किसी भी फालतू लोगों की चैट पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। If you want to ask me anything, ask it once, बार बार मत लिखिएगा, ठीक है। Is it clear? Anastasia Haywood, beta, we are creating the lecture for, where are you? Why did you uh, uh, retract the message, beta? You don't need to retract the message. Oh, thanks for the compliment, Anastasia. But the thing is, we are teaching for the Indian students, and Indian students are more comfortable with a mixed language, whether it be English plus Hindi. So uh, that is the reason I'm giving the lectures in English plus Hindi. But the thing is, I'm writing entire thing in English. So that would be helpful for you. Okay. And uh, of course, you can attend our special classes as well.
But I will have a kind of a, uh, say, I, I'll apologize for that, that I can't give entire lecture in English because most of the people I won't, I won't be able to understand that. So you'll have to bear with me, a little bit of English, little bit of Hindi, both languages would be there. Okay. So if you have any doubt, any kind of doubt, if you are not able to understand, I'll be able to, I'll be happy to explain it to you in English as well. But I can't promise that I'll take the entire lecture in English. That can't be possible. Okay. Is that clear, Anastasia? Carbonate ore में क्या होता है बेटा? कार्बोनेट ओर भी मैं आपको बता दूंगा। ऑर्गेनिक एंड कहाँ हो गया है बेटा? हाँ, ऑर्गेनिक एंड हो चुका है बेटा, सारा का सारा चीज चल गई। No, Anastasia, you don't need to bother about whether you are disturbing or not. Well, I'll take care of that. And if anybody finds you disturbing, then they are gonna block you. That's not a problem. ठीक है? नहीं भैया, हम हर हर भाषा को इस्तेमाल नहीं कर सकते। अंग्रेजी तो हमें आती है, हिंदी भी हमें आती है, लेकिन हरियाणवी इतनी ज्यादा पैदा मैं किसी भाषा का कत्ल नहीं करना चाहता। कहीं पता चले कि मैं किसी भाषा में बोलना शुरू करूं और कुछ का कुछ शब्द निकल जाए, ऐसी बात नहीं है, ऐसा नहीं करना चाहिए। ओके, चलिए, so that's what we have as bessemerization. इसे कहते हैं बेसेमराइजेशन, इसे कहते हैं ब्लिस्टर्ड कॉपर। और इस बेसेमराइजेशन से आगे बढ़ने से पहले जरा हम छोटी छोटी चीजों के बारे में बात कर लें, बहुत छोटी छोटी चीजों के बारे में बात कर लें। हमारे पास एक वर्ड था gangue. Gangue are, what is meant by gangue is the impurity present in the ore. ठीक है, तो gangue is the impurity present in the ore, उसे हम गेंग कहते हैं। अब ये गेंग हमारे पास कई तरीके के हो सकते हैं, there could be many kinds of gangues. ठीक है, बस एक सिंपल सी बात यह है कि ओर के अंदर whatever is the unwanted thing present in the ore, that is what we have as the gangue. अब हमारे पास ना एक वर्ड होता है जिसे हम कहते हैं फ्लक्स। फ्लक्स, ठीक है, फ्लक्स भी एक इंप्योरिटी है, लेकिन this is the impurity which is added deliberately. Deliberately का मतलब होता है जानबूझकर, हम जानबूझकर उसको ऐड करते हैं। तो impurity which is added deliberately to help in extraction of metal. ठीक है, तो that is what we call as the flux. ये कहलाता है फ्लक्स। अब फ्लक्स हम कई तरीके के मेटलर्जिकल प्रोसेस में यूज करते हैं। जितने भी मेटलर्जिकल प्रोसेस होते हैं उन सब के अंदर हम फ्लक्स को यूज करते हैं। अब यहां पे क्या होता है, फ्लक्स करते क्या है? सबसे पहली बात है फंक्शंस ऑफ फ्लक्स। पहली बात फंक्शन ऑफ फ्लक्स क्या है? It helps in removal of gangue.
It helps in removal of gangue, पहला रिपेयर, ठीक है। दूसरा, इन इलेक्ट्रोलिटिक रिडक्शन, कुछ मेटल्स होते हैं जो इलेक्ट्रिसिटी से रिड्यूस करके बनाए जाते हैं। In electrolytic reduction flux is used, और ये मैं, ये याद रखना फ्लक्स किस लिए यूज होता है इलेक्ट्रोलिटिक रिडक्शन में, to decrease the melting point of ore and to make it more, to make it more conducting. ठीक है, तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस बढ़ाने के लिए और उसके मेल्टिंग पॉइंट को कम करने के लिए हम, आदित्य आज आप फिर बात कर रहे हो, कल डांट सुन चुके हो फिर भी आज आप बात कर रहे हो। Welcome दिवाश दहल नेपाल से। तेजस्वी कुमार, किसी को भी हाय हाय बोलना शुरू कर दोगे, you are being blocked. Anastasia, if anybody disturbs you, simply block that person. Don't bother about what they are gonna think. Thank you Akash, nice having that compliment. ठीक है आदित्य, आपकी बात मैंने एक बार में ही देख ली है, अब आप, आप पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। ओके हेलो बेटा, चलिए देखो बेटा, एक बात सिंपल सी है कि मेरी क्लास में भीड़ नहीं होती, मेरी क्लास में थोड़े से स्टूडेंट होते हैं और उसके अंदर कुछ स्टूडेंट दस बारह स्टूडेंट होते हैं जो पंगे लेते रहते हैं, तो उन दस बारह स्टूडेंट्स को मैं ब्लॉक कर देता हूँ, बाकी स्टूडेंट्स यहाँ पर हैं। और हाँ, ये क्या बात है, आज लाइकिंग वाइकिंग कुछ नहीं हो रही है, you are not liking it. जल्दी जल्दी लाइक इंक्रीज करते चले जाइए। The number of students watching are more than the number of likes. क्यों लाइक क्यों नहीं आ रहे? Increase the number of likes जल्दी जल्दी। ओके चलो, तो ये हमारे पास आ जाता है इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन में फ्लक्स का यूज होता है to decrease the melting point of the ore and to make it more conducting, इसलिए हम यूज करते हैं फ्लक्स को। अब यहां पर जब हम इसकी बात करते हैं कॉपर ओर की, तो कॉपर ओर के अंदर हमारे पास सबसे पहली बात है इंप्योरिटी क्या है। Let us find out what the impurity is. यहां पर हमारे पास कॉपर के ओर में इंप्योरिटी होती है आयरन की, Fe is the impurity.
इनफैक्ट आयरन ऑक्साइड बन जाता है जब हम इसकी रोस्टिंग करते हैं, ठीक है। तो इस आयरन ऑक्साइड को यूज करने के लिए जो हम फ्लक्स यूज करते हैं ना, बड़ी मजेदार सी बात है, कभी नाव कहते हैं ना कि वक्त वक्त की बात है, कभी नाव गाड़ी पर कभी गाड़ी नाव पर, तो सिचुएशन बदलती चली जाती है। यहां पर जब हम फ्लक्स की बात करते हैं ना, तो flux is silica. Most often cases के अंदर हमारे पास इंप्योरिटी सिलिका होती है, लेकिन यहां पर हमारे पास फ्लक्स is silica. तो यहां पर F E O is the impurity, iron oxide is the impurity, silica is the flux, ठीक है। अब ये जो इंप्योरिटी और फ्लक्स आपस में रिएक्ट करते हैं ना, तो उससे हमें एक चीज मिलती है, उसे कहते हैं slag. Slag, what is slag? The fusible, fusible का मतलब है मेल्टेबल, यानी कि जिसका मेल्टिंग पॉइंट कम होता है। The fusible mass formed by the reaction, the fusible mass formed by the reaction of gangue with flux, which floats on the surface of the molten metal and can be skimmed, that is removed from there. ठीक है भाई, आपने दूध देखा हो ना, या तुम्हारे घरों में कहीं पर कहीं मक्खन बिलोया जाता है तो ऊपर मक्खन आ जाता है दूध के ऊपर, दूध के ऊपर मलाई आ जाती है, आप ऊपर से एक चीज को उतार लेते हैं, that is called skimming from the surface. ऊपर से स्किम कर देते हैं, इसलिए उसको स्किम्ड मिल्क भी बोलते हैं, सपरेटा दूध जिसे बोल दिया जाता है उसको स्किमिंग बोल देते हैं। तो that is what we have as the slag. अब ये स्लैग ना फालतू की चीज नहीं है, slag is important thing. Now uses of slag, ठीक है, सबसे पहला और सबसे important use, it protects the molten metal from reoxidation.
भाई देखो ऐसा है कि यहाँ पर जब हम यहाँ पे बात करते हैं, देखो इसकी भी बात करें, यहाँ पर अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पर जो एयर आ रही है वो मोल्टन मेटल के साथ स्ट्राइक कर सकती है। मोल्टन मेटल के साथ जो एयर आ रही है वो स्ट्राइक कर सकती है, तो मोल्टन मेटल उसके साथ रिएक्ट कर सकता है। लेकिन जब सरफेस पे उसके स्लैग होता है ना, तो वो स्लैग मोल्टन मेटल को एयर के कॉन्टैक्ट में नहीं आने देता। It doesn't allow the molten metal to come in contact with the air and so molten metal will not be oxidise. वो दोबारा ऑक्सीडाइज नहीं हो पाएगा, वो फिर से ऑक्साइड नहीं बनेगा। तो इसलिए ये स्लैग सबसे पहले इस मोल्टन मेटल को प्रोटेक्ट करता है फ्रॉम रीऑक्सीडेशन। दूसरी बात, ये जो स्लैग हमने बनाया है, हमारे पास ये स्लैग कई तरीके के हो सकते हैं। फॉस्फेट स्लैग हो सकता है, ये सिलिकेट स्लैग हो सकता है, ये ऑक्साइड, ये किसी भी तरीके का स्लैग हो सकता है डिपेंडिंग ऑन that. तो यहां पर सीधी सी बात है, phosphate slag is used as fertilizer. ठीक है, तो फॉस्फेट स्लैग जो होता है उसको उठा के खेतों में डाल देते हैं एज सुपर फॉस्फेट बना के या फॉस्फेट बना के उसको डाल देते हैं। तो खेतों के अंदर ये एज अ फर्टिलाइजर यूज हो जाता है। खेतों की अल्कलिनिटी मेंटेन करने के लिए, यहाँ पे उसके खेतों की सब कुछ करने के लिए खेतों के अंदर इसको स्प्रेड कर देते हैं, इसका चूरा बना के उसको खेतों में डाल देते हैं। तो phosphate slag is used as a fertilizer. Third, silicate slag is used in making glass. Silicate glass को, सिलिकेट सिलिकेट स्लैग को हम ग्लास बनाने के लिए यूज कर लेते हैं। देखिए मतलब जब हम यहाँ पे ग्लास की बात करते हैं, ग्लास की जो कॉस्ट है वो काफी कम है। इसलिए नहीं कि ग्लास बेकार की चीज है या बेकार सस्ता चीज है, ग्लास की कॉस्ट इसलिए कम है क्योंकि ज्यादातर जो मटेरियल हम ग्लास बनाने के लिए यूज करते हैं वो waste material of the metallurgical industry है, तो वो मुफ्त में मिल जाता है, बस उसकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट मिलती है और मुफ्त में मिल जाता है, तो ग्लास बनाना सस्ता हो जाता है। तो silicate slag is used in making glass. And fourth, remaining slag is used as a filler in construction. भाई रोड बनाते हुए आपने देखा होगा वहां पे पत्थर वगैरह डालते हैं, तो पत्थर डालने की जगह स्लैग डाला जा सकता है। जब मकान बनता है तो उसके अंदर भी नींव के अंदर उसको भरा जाता है, उसके अंदर मलबा डाला जाता है, उसके अंदर वेस्ट मटेरियल डाला जाता है, तो वहां पे भी स्लैग डाला जा सकता है। तो that is what we call as the remaining slag is used as a filler in construction. तो that is the use of the slag. तो यहां पे हम कोशिश ये करते हैं कि मेटलर्जिकल इंडस्ट्री में कुछ भी हम लें, जो भी चीजें कहीं पर भी कोई वेस्टेज ना हो। अल्टीमेटली इकोनॉमी है ना, तो इकोनॉमिकली यूज करना पड़ता है। तो यहां पर हमारे पास ये स्लैग बन जाता है। तो अब हमने समझा कि what is the slag, what is the flux, what are the gangue and what slag, what impurity is being used. यहां पे जब हम आयरन ऑक्साइड और सिलिका के रिएक्शन की बात करते हैं तो यहां पे बन जाता है F E S I O three. यहां पे फेरस सिलिकेट है, this is the slag.
तो हमारे पास इंप्योरिटी है, हमारे पास फ्लक्स है और हमारे पास स्लैग है। ठीक है, तो that's what we have as bessemerization. अब एक बात ध्यान रखो, ये तो हमने यहाँ पे छोटा सा एक रिएक्शन किया, छोटी सी बात समझी, बेसेमराइजेशन क्या होता है इसको समझा। Now we are going to get along with a very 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 important concept जो अक्सर स्टूडेंट के लिए समझना मुश्किल हो जाता, थोड़ा सा डिफिकल्ट पार्ट है। ठीक है, लेकिन I think इससे पहले कि हम इसके आगे बढ़े जरा हम कॉपर को पूरी तरह देख लें। Where is extraction of copper? This is what we have as the bliss, the copper, and this is what we have as the blistered copper. I think आप इसके blisters देख सकते हैं, देख सकते हैं इसके ऊपर कैसे छाले पड़े हुए हैं। तो that's what we have as the blistered copper. ठीक है, ये रहे blistered copper के छोटे-छोटे सा बहुत सारे तरीके के सैंपल अलग-अलग तरीके से जैसे blistered copper दिखाई देता है। इरशाद अहमद बेटा, आप, ज्योति कैसी है ये तो नहीं पता, लेकिन आप ब्लॉक्ड हो गए ये मुझे पता है। Telegram link Unacademy NEET underscore official, that is the Telegram link. ठीक है, so that's what we have as the bessemerization of copper. ठीक है, चलिए once we have talked about the bessemerization, एक मिनट एक चीज पीछे चलते हैं थोड़ा सा। There is something called the Ellingham diagram. We have something called the Ellingham diagram. Ellingham diagram gives us the thermodynamics of the metallurgy. कि कौन सी metallurgy, कौन से thermodynamics कहां पर होगा। This is what we have as the Ellingham diagram. अब Ellingham diagram है क्या? Ellingham diagram gives us the stability of oxide. Ellingham diagram gives the stability of oxide with temperature. ठीक है, अब एक बात का ध्यान रखना, except for this reaction, अगर हम इस रिएक्शन की बात करें ना, carbon solid plus half O2 gaseous giving us CO gaseous, ये एक अकेला रिएक्शन है। This is the only reaction in which left hand side पे हमारे पास कम गैसेस हैं और राइट हैंड साइड पे हमारे पास ज्यादा गैसेस हैं। ये एक अकेला रिएक्शन है जिसके अंदर जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता चला जाएगा delta G is going to become more negative, क्योंकि यहां पे delta S is positive. This is the only reaction and this is the graph of this reaction. ये इस रिएक्शन का ग्राफ है, C solid plus half O2 gaseous giving us CO gaseous. यहां पर लिखा हुआ भी है, this is the only graph which is going to have a negative slope. अच्छा, एक बात का ध्यान रखना, हमारे पास जो ग्राफ बना हुआ है ये ग्राफ इस इक्वेशन का है, delta G is equal to delta H minus T delta S. यहां पर जो स्लोप है इस ग्राफ की, that is minus delta S. तो अगर किसी के अंदर एंट्रोपी चेंज पॉजिटिव होता है तो इसकी स्लोप नेगेटिव हो जाएगी। ये इस इक्वेशन का ग्राफ यहां पे बना रखा है। अब यहां पर जिसका ग्राफ जितना ज्यादा नेगेटिव होता चला जाएगा, डेल्टा जी जितनी ज्यादा नेगेटिव होता चला जाएगा, रिएक्शन उतना ज्यादा फीजिबल पॉसिबल होता चला जाएगा। More negative is the slope, more feasible, more possible the reaction becomes and more stable the compound becomes. ठीक है, अब कुछ प्रॉपर्टीज यहां पे समझ लीजिए, कुछ चीजें इसके बारे में समझ लीजिए। जो जितना नीचे है इस ग्राफ में, whichever element whichever reaction, जो भी जितना नीचे है वो उतना स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है। ठीक है, क्लियर? तो नीचे वाला एलिमेंट ऊपर वाले सारे एलिमेंट को अपने ऑक्साइड में से रिलीज करवा सकता है। अब इसके ग्राफ की अगर बात करोगे तो यहां पे मैग्नीशियम सबसे नीचे, लेकिन इसके नीचे भी कैल्शियम आ जाता है। तो calcium becomes the strongest reducing agent for oxides. Calcium अपने से ऊपर वाले सारे के सारे एलिमेंट्स को रिड्यूस कर सकता है। ठीक है, ये बात समझ में आ रही है? नेगेटिव क्यों गायत्री बेटा? नेगेटिव इसलिए क्योंकि यहां पर इसके डेल्टा एस, यहां पर delta S is positive, entropy change is positive. Left hand side पे हमारे पास आधा मोल गैस है, राइट हैंड साइड पे हमारे पास एक मोल गैस है, तो यहां पे डेल्टा एस पॉजिटिव हो जाता है। और यहां का जो स्लोप है ना, slope of this graph is actually minus delta S. तो अगर डेल्टा एस का चेंज पॉजिटिव है तो स्लोप नेगेटिव हो जाएगा। Graph delta H minus T delta S है ना ये इक्वेशन, ओके, इसलिए ठीक है। मोस्ट ओवररेटेड टॉपिक नहीं है बेटा। अमन पवार बेटा आप बहुत बार लिख रहे हो रिपीट, मैंने रिपीट कर दिया है, ओके फाइन। तो यहां पर हमारे पास डेल्टा एस पॉजिटिव हो जाता है और ये हमारे पास ग्राफ है। अब इन, इस ग्राफ के अंदर ना कुछ चीजें नोट करने वाली हैं, कुछ चीजें ध्यान देने वाली हैं, ठीक है। सबसे पहली चीज, कार्बन का जो ग्राफ है, कार्बन टू कार्बन मोनोक्साइड का जो ग्राफ है वो नीचे की तरफ जा रहा है। कार्बन टू कार्बन मोनोक्साइड का ग्राफ नीचे की तरफ जा रहा है। तो theoretically speaking, theoretically not practically, carbon should be able to reduce any metal oxide at sufficiently high temperature. मतलब कि अगर आप टेम्परेचर बढ़ाते चले जाओगे तो कार्बन की रिड्यूसिंग पावर बढ़ती चली जाएगी और थ्योरेटिकली वो किसी भी मेटल ऑक्साइड को मेटल में कन्वर्ट कर सकता है। तो that is what we have as the theoretically about carbon. ठीक है, किसी भी मेटल ऑक्साइड को वो मेटल में कन्वर्ट कर सकता है। तो that is the first thing that we need to talk about. ठीक है, थ्योरेटिकली। एक्चुअली स्पीकिंग कई बार ऐसा होता है कि जब हम कार्बन को रिडक्शन के लिए यूज करते हैं तो जो रिक्वायर्ड टेम्परेचर वो इतना ज्यादा होता है कि अचीव नहीं किया जा सकता। दूसरी प्रॉब्लम ये हो सकती है कार्बन के लिए कि हो सकता है कि कार्बन मेटल के साथ रिएक्ट कर जाए, जैसे कि एल्यूमिनियम के केस में होता है कि अगर एल्यूमिनियम को यूज, एल्यूमिनियम का एक्सट्रैक्शन किया जाए कार्बन को यूज करके तो एल्यूमिनियम कार्बन के साथ रिएक्ट कर जाता है। तो इस वजह से हम कार्बन को यूज नहीं कर पाते एल्यूमिनियम एक्सट्रैक्ट करने के लिए। तो that is the practical problem. तो इस वजह से कार्बन हर किसी के एक्सट्रैक्शन में यूज नहीं होता, थ्योरेटिकली यूज किया जा सकता है अकॉर्डिंग टू एलिंगम डायग्राम। तो ये एलिंगम डायग्राम के ड्रॉबैक्स है, वो एग्जैक्ट रिएक्शंस नहीं प्रिडिक्ट कर सकते। ठीक है, पहली चीज। दूसरी बात, ये तो हमने कार्बन की बात की, क्लियर। फर्दर हमारे पास दो रिएक्शन है, एक carbon reacting with oxygen to form carbon monoxide है और दूसरा carbon monoxide reacting to with oxygen to form carbon dioxide. अगर हम लो टेम्परेचर की बात करते हैं तो लो टेम्परेचर पे carbon monoxide is a better reducing agent. देखो कार्बन मोनोक्साइड का रिएक्शन नीचे है, कार्बन का रिएक्शन ऊपर है, इनफैक्ट बहुत ऊपर है, तो बहुत लो टेम्परेचर करोगे तो carbon is useless reducing agent, लेकिन carbon monoxide is a very good reducing agent at a low temperature. लेकिन जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता चला जाएगा कार्बन का रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी बढ़ती चली जा रही है, कार्बन मोनोक्साइड की रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी कम होती चली जा रही है। और इस टेम्परेचर के बाद अगर हम इस टेम्परेचर की बात करें तो इस टेम्परेचर के आगे carbon is a better reducing agent than carbon monoxide. तो हम कौन सा रिड्यूसिंग एजेंट यूज करते हैं ये इस बात पर भी डिपेंड करता है कि आखिरकार हम कौन से टेम्परेचर की बात कर रहे हैं। अगर लो टेम्परेचर की बात करें तो carbon monoxide would be a reducing agent, अगर हम हाई टेम्परेचर की बात करते हैं तो carbon would become a reducing agent. Is that clear? तो which reducing agent we are going to use depends on temperature. ठीक है, फर्दर यहां पर हमारे पास ये मैग्नीशियम का ग्राफ है, this is the graph of the of magnesium. जब हम इस ग्राफ ऑफ मैग्नीशियम की बात करते हैं तो ये देख रहे हो, ये ग्राफ ऑफ मैग्नीशियम सीधा जाते जाते अचानक यहां पर ये ग्राफ अपना स्लोप बदल देता है, ये ऐसे शिफ्ट हो जाता है। क्यों शिफ्ट हुआ? Because this is the boiling point of magnesium. ये जो पॉइंट है ना, this is the boiling point of magnesium. और जैसे बॉइलिंग पॉइंट ऑफ मैग्नीशियम की बात करते हैं पूरी की पूरी इक्वेशन बदल जाती है। कैसे बदल जाती है? इस टेम्परेचर से पहले हमारे पास है मैग्नीशियम लिक्विड या सॉलिड। Let's say हम यहां पे लिक्विड लेके चलते हैं, मैग्नीशियम लिक्विड है।
and it is reacting with half oxygen gaseous to give magnesium oxide solid. अब एक बात का ध्यान रखना, मैग्नीशियम ऑक्साइड का मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज्यादा है। मैग्नीशियम ऑक्साइड का मेल्टिंग पॉइंट is 2850 degree Celsius, बहुत ज्यादा। मतलब कि मैग्नीशियम के बॉइलिंग पॉइंट से मैग्नीशियम ऑक्साइड का मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा है, तो ये मैग्नीशियम ऑक्साइड तो सॉलिड ही रहेगा, ठीक है। ये पहले वाला ग्राफ है, ये पहले वाला पार्ट है यहां तक का। जैसे ही इस पॉइंट से जहां मैंने मार्क किया बॉइलिंग पॉइंट ऑफ मैग्नीशियम, इससे हम आगे जाते हैं, मैग्नीशियम बिकम्स अ गैस, यहां पर ये गैस बन जाता है, gas and half oxygen gaseous to give you magnesium oxide solid. अब यहां पे अगर आप बात करोगे तो यहां पे लेफ्ट हैंड साइड पे हाफ मोल ऑफ गैस है, राइट हैंड साइड पे जीरो मोल ऑफ गैस है। यहां पे लेफ्ट हैंड साइड पे 1.5 मोल ऑफ गैस है और राइट हैंड साइड पे जीरो मोल ऑफ गैस है। तो यहां पे 1.5 से जीरो में डेल्टा एस की नेगेटिव वैल्यू और ज्यादा हो जाती है, मतलब कि ये इक्वेशन ही बदल जाती है, डेल्टा एस की वैल्यू बदल जाती है। और डेल्टा एस की जब वैल्यू बदलेगी तो ऑफकोर्स स्लोप बदल जाएगी ना। और ये स्लोप बदलने के चक्कर में होता यह है, बड़ी मजेदार सी बात, अगर लो टेम्परेचर की बात करते हैं तो एल्यूमिनियम से मैग्नीशियम ज्यादा स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है और एल्यूमिनियम ऑक्साइड को एल्यूमिनियम में कन्वर्ट कर सकता है। लेकिन अगर हम हाई टेम्परेचर की बात करते हैं तो पता चलता है कि मैग्नीशियम से एल्यूमिनियम ज्यादा स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट हो गया। मतलब देखो वही बात है ना, कहीं अगर हम लो टेम्परेचर रखते हैं तो magnesium high stronger reducing agent है, वो एल्यूमिनियम को, एल्यूमिनियम ऑक्साइड को एल्यूमिनियम में कन्वर्ट कर सकता है। लेकिन अगर हम हाई टेम्परेचर की बात करते हैं तो एल्यूमिनियम मैग्नीशियम ऑक्साइड को मैग्नीशियम में कन्वर्ट कर सकता है। यही आपके एनसीईआरटी में क्वेश्चन भी है कि is it true that at a certain temperature aluminium, magnesium is able to convert silica into silicon and at a certain temperature silicon is able to convert magnesium oxide into magnesium. ये टेम्परेचर का खेल है, अगर टेम्परेचर ज्यादा होगा तो मैग्नीशियम लो रिड्यूसिंग एजेंट हो जाएगा, दूसरे एलिमेंट उसको रिड्यूस कर सकते हैं। अगर हाई टेम्परेचर, लो टेम्परेचर होगा तो मैग्नीशियम स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है। एक सवाल और भी है इसके एनसीईआरटी में कि although magnesium is a stronger reducing agent than aluminium, it is not used to extract aluminium. उसके दो रीजन है। पहला रीजन तो यह है कि magnesium is costlier than the other reducing agents, पहली बात तो यह है। दूसरी बात यह है कि जब मैग्नीशियम को एल्यूमिनियम एक्सट्रैक्ट करने के लिए यूज करोगे तो इस रिएक्शन में टेम्परेचर बढ़ेगा, जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो एक इक्विलिब्रियम आ जाएगा, मतलब कि एल्यूमिनियम मैग्नीशियम को रिड्यूस कर रहा होगा, मैग्नीशियम एल्यूमिनियम को रिड्यूस कर रहा होगा। तो यहां पे हमें एल्यूमिनियम मैग्नीशियम में से कुछ नहीं मिलेगा, एक मिक्सचर सा मिल जाएगा, ठीक है। शायद हम मैग्नीशियम एल्यूमिनियम अलॉय बनाने के लिए इसको यूज कर सके, खैर मजाक की बात है। एनीवे, तो that is what we have. तो ये दो चीजें आपको याद रखनी है, एक कार्बन मोनोऑक्साइड की बात कि लो टेम्परेचर पे carbon monoxide is a better reducing agent than carbon, और हाई टेम्परेचर पे carbon is a better reducing than carbon monoxide. और दूसरा ये मैग्नीशियम एल्यूमिनियम वाली बात कि at a low temperature magnesium is a better reducing agent than aluminium, at a high temperature aluminium becomes a better reducing agent than magnesium. तो ये दो चीजें एलिंगम डायग्राम के बारे में याद रखना। अब ये जो एलिंगम डायग्राम है, तो एलिंगम डायग्राम के जो कर्व्स है, this gives the formation of metallic oxide are straight line with a positive slope. Metals के लिए सबकी ही पॉजिटिव स्लोप है, सिर्फ कार्बन मोनोऑक्साइड की स्लोप नेगेटिव है।
The lower the position of the metal in the Ellingham diagram, the greater is the stability of its oxide and stronger reducing agent it is. ठीक है, for example the Ellingham diagram for aluminium is found to be below Fe2O3। तो एल्यूमिनियम से aluminium is a better reducing agent than iron. वो आयरन ऑक्साइड में से आयरन को बहुत आराम से निकाल सकता है। तो that is what we have as the use of Ellingham diagram. The greater the gap between any two lines, the greater the efficiency of the reducing agent. अब अगर यहां पे हम बात करेंगे एल्यूमिनियम और जिंक की, तो यहां पे गैप बहुत ज्यादा है, तो एल्यूमिनियम बहुत अच्छा खासा रिड्यूसिंग एजेंट है, जिंक को बहुत आराम से जिंक ऑक्साइड में से एक्सट्रैक्ट कर सकता है। Stability of the metallic oxide decreases with the increase in temperature. Highly unstable oxides like silver, mercury are easily undergo thermal decomposition. यही मैंने आपको बताया था कि मर्करी और सिल्वर के लिए हमें किसी रिड्यूसिंग एजेंट की जरूरत नहीं होती, हम सिर्फ इसको हीट करके डिकम्पोज कर सकते हैं। Is that clear? So that is what we have as the reducing agent. ठीक है, Prince Jain, you are being blocked. किसी और के ऊपर कमेंट करोगे तो आपको ब्लॉक कर दिया जाएगा। ठीक है, और ये हाय मनीषा वाला कौन है भाई? Bye bye. हर्ष सिंह क्या पूछ रहे थे आप बेटा? आपकी पर, क्या पूछ रहे थे वो मुझे दिखा नहीं, आगे निकल गया। यहाँ पे इनके सबके इतना सारा स्पैम करते रहते हैं। ओके चलिए, अब यहां पे हमारे पास ये है कि the positive slope of the metal oxide shows that their stability is decrease with temperature. The decrease in their stability is due to an increase in free energy change value. Increase का मतलब है positive, more positive, less negative. ठीक है, the sudden change in the graph shows that it becomes more unstable with increase in temperature. ये मैग्नीशियम के लिए है। ठीक है, so that is what we have as the Ellingham diagram. ठीक है, रिड्यूसिंग एजेंट का मतलब यह है कि इसका ऑक्साइड ज्यादा स्टेबल हो गया है, तो अगर इसका ऑक्साइड ज्यादा स्टेबल है तो दूसरे एलिमेंट में से ऑक्सीजन खींचकर खुद का ऑक्साइड बना देता है, और अगर किसी को ऑक्सीजन किसी में से निकाला जाता है तो उसे रिडक्शन कहते हैं। तो जिसका जितना लो ग्राफ है ना, वो दूसरों में से ऑक्सीजन खींच सकता है, दूसरों को रिड्यूस कर सकता है। तो that is how it becomes a reducing agent. अब देखिए लिमिटेशंस क्या है। It does not take any account of the kinetics of the reaction. ये एलिंगम डायग्राम को ये बिल्कुल नहीं बता सकता कि रिएक्शन फास्ट होगा या स्लो होगा।
थर्मोडायनेमिक्स है, ये काइनेटिक्स नहीं है। If more than one oxide is possible for an ore, it does not tell which oxide is formed. तो ये किसी ऑक्साइड के बारे में स्पेसिफिकली नहीं बता सकता कि कौन सा ऑक्साइड बनेगा। तो that is the limitation of thermodynamics of Ellingham diagram. जैसे कि एक लिमिटेशन मैंने आपको ये भी बताया कि अगर मान लीजिए कोई एलिमेंट रिएक्ट करके कुछ और बना सकता है, प्रैक्टिकलिटी के लिए हम किसी को यूज कर सकते हैं या नहीं कर सकते, ये एलिंगम डायग्राम हमें नहीं बताता, ये हमें खुद एक्सपेरिमेंट से डिटरमाइन करना पड़ता है। एलिंगम डायग्राम हमें ये बताता है भाई ये हो सकता है, तुम करके देख लो होगा या नहीं होगा, ठीक है। So that's what we have as the limitation. Suggest a condition under which magnesium could reduce alumina, low temperature. Suggest a condition in which aluminium can reduce magnesium oxide, high temperature. ध्यान रखना इस बात का। Clear? Although thermodynamically feasible in practice, magnesium metal is not used for the reduction of alumina in the metallurgy of aluminium. Thermodynamically feasible है, लेकिन जैसे ही आप ये रिएक्शन करना शुरू करोगे टेम्परेचर बढ़ेगा, और जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो पता चलेगा कि aluminium becomes a better reducing agent than magnesium, और एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम के बीच में एक इक्विलिब्रियम बन जाएगा। रिएक्शन ना तो आगे मैग्नीशियम की तरफ जाएगा ना एल्यूमिनियम की तरफ, हमें एक अजीब सा मिक्सचर मिल जाएगा। ठीक है। Why is the reduction of a metal oxide easier if the metal formed is in a liquid state at the temperature of reduction? ये बहुत मजेदार सी बात है। अगर मेटल लिक्विड स्टेट में है तो मेटल को रिमूव करना आसान हो जाता है। तो जैसे जैसे आप मेटल को रिमूव करते चले जाओगे रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट होता चला जाएगा, क्योंकि आप प्रोडक्ट को रिमूव कर रहे हो। Product is being removed, the reaction goes in the forward direction. तो इसलिए लिक्विड स्टेट पर अगर मेटल होता है तो उसको रिमूव करना ईजी हो जाता है। गैसियस स्टेट में होगा तो रिएक्शन ही बिल्कुल बदल जाता है। चलिए, ये तो हमने बात की थी extraction Ellingham diagram, and now we are going to talk about the extraction of iron from its oxide. जब हम आयरन की एक्सट्रैक्शन की बात करते हैं तो हमारे पास दो मेथड्स हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे थर्माइट प्रोसेस की। थर्माइट प्रोसेस, ये थर्माइट प्रोसेस के लिए छोटा सा कंटेनर। अब एक बात देख सकते हो, यहां पर ये एक इंसान है तो आपको एक अंदाजा लग सकता है कि जो थर्माइट इक्विपमेंट है, ये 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 हिस्सा है thermite equipment. This this is the part called thermite equipment. जब हम इस थर्माइट इक्विपमेंट की बात कर रहे हैं तो आप देख सकते हो कि इसका साइज कोई बहुत ज्यादा नहीं है। It is not a very big thing, इसको छोटा बनाया जा सकता है। थर्माइट प्रोसेस का सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि इसके अंदर आप कितने भी साइज का ये थर्माइट प्रोसेस बना सकते हैं, छोटा सा बना सकते हैं, यहां तक कि आप इतने से मिट्टी के गमले के अंदर थर्माइट प्रोसेस कर सकते हैं। यस, छोटे से गमले के अंदर थोड़ा सा मटेरियल चाहिए होता है, थोड़ा सा कर सकते हैं, बड़ा भी कर सकते हैं, लेकिन बड़े के लिए थर्माइट प्रोसेस यूज नहीं किया जाता। जब हम थर्माइट प्रोसेस की बात करते हैं तो thermite process is not actually the extraction of iron. Thermite process use किया जाता है जहां पे मोल्टन आयरन रिक्वायर्ड हो। तो थर्माइट प्रोसेस आयरन के लिए नहीं, मोल्टन आयरन के लिए यूज किया जाता है। ठीक है, थर्माइट प्रोसेस का यूज किया, जैसे यहां पे आप देख सकते हो पूरी की पूरी रेलवे लाइन है, यहां पे हमने यहां पे एक और थर्माइट प्रोसेस के लिए ब्लॉक लगा रखा है, यहां पर थर्माइट प्रोसेस के लिए ब्लॉक लगा रखा है। तो यहां पर जो रेलवे लाइन होती है ना, जो रेलवे ट्रैक्स होते हैं, तो उनके कुछ पीसेस होते हैं।
अब ऐसा तो है नहीं कि एक एक दो दो किलोमीटर लंबी रेलवे ट्रैक है। अगर आप दिल्ली के रहने वाले हैं या फिर कहीं के भी रहने वाले हैं तो आप मेट्रो में सफर अगर आपने किया है तो मेट्रो की लाइन देखना। I was surprise to see कि मेट्रो की जो रेलवे ट्रैक है वो ट्रैक स्टेशन से स्टेशन तक की पूरी एक यूनिफॉर्म एक सिंगल ट्रैक है। ये दो स्टेशन के बीच का जो डिस्टेंस है करीबन दो किलोमीटर का होता है, एक या दो किलोमीटर का डिस्टेंस होता है। तो क्या एक दो किलोमीटर की लंबी ये जो रेल है क्या उसको एक बार में बनाया जा सकता है? क्या एक बार में रखा जा सकता है दो किलोमीटर के ट्रैक को? नहीं रखा जा सकता ना। तो इसका सीधा सीधा मतलब है कि ये ट्रैक को लगाने के बाद इनको आपस में जोड़ा गया है, तो उनको जोड़ने की जो टेक्निक है वो थर्माइट प्रोसेस है। ठीक है, तो वो गैप्स के अंदर मोल्टन आयरन फिल करके उसको जोड़ दिया जाता है। तो thermite process is used to join the railway track, it is used to join the bridges, कहीं पर भी मोल्टन आयरन यूज करके, तो इसलिए बहुत स्ट्रॉन्ग तरीका है इसको ज्वाइन करने का, इसलिए इसको थर्माइट वेल्डिंग भी कहते हैं। क्लियर? तो यहां पे ये प्रोसेस है, यहां पे हमने थर्माइट डाला, ये लिक्विड मोल्टन आयरन आया। अरे यार बहुत शाइनी सा लग रहा है ये देखो। ठीक है, तो that's what we have as the thermite process. ठीक है, ओके बेटा पढ़ाई पे ध्यान दे लो, कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा उसको छोड़ दो। ओके, अब थर्माइट प्रोसेस के अंदर हमारे पास होता क्या है? थर्माइट प्रोसेस के अंदर हमारे पास एक कंटेनर है इस तरीके से, दिस इज द कंटेनर। यहां पे हमारे पास एक लैच है जिसको ओपन करके हम मोल्टन आयरन निकाल सकते हैं। इस कंटेनर के अंदर हमने फिल कर रखा है थर्माइट मिक्सचर। अब थर्माइट मिक्सचर क्या है? Thermite mixture is Fe2O3 along with aluminium. ठीक है, और साथ साथ इसके अंदर थोड़ा बहुत बेरियम पेरोक्साइड डाल दिया जाता है, थोड़ा बहुत KMnO4 डाल दिया जाता है और इसको इग्नाइट कर दिया जाता है by a magnesium ribbon. Magnesium ribbon से इसको इग्नाइट कर देता है। मैग्नीशियम रिबन दो पर्पस सॉल्व करता है। एक, यहाँ पे जब हम मैग्नीशियम रिबन को बर्न करते हैं बहुत ज्यादा एनर्जी लिबरेट करता है और थर्माइट रिएक्शन को इनिशिएट कर देता है, पहली चीज। दूसरा, दूसरी चीज, मैग्नीशियम रिबन हमें यहां से भागने का मौका दे देता है। यहाँ पे थोड़ी देर लगेगी ना इसको जलने में, तब तक हम इससे दूर हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे खुद ही देख सकते हो कि ये जो ये जो उड़ रहा है ना, ये जो उड़ रहा है छोटे छोटे स्पॉट से जो उड़ रहे हैं, दीज आर मोल्टन आयरन। तो अगर ये थर्माइट प्रोसेस आपने किया और इसके आसपास खड़े हुए तो आप अनइंटेंशनल आयरन मैन बन जाएंगे। Clear? I hope you don't want to become that. तो यहां पर अब इसको जब इग्नाइट करते हैं तो यहां पे जब ये रिएक्शन होता है तो this produces iron and this is molten iron along with aluminium oxide. अभी जो मोल्टन आयरन यहां पे बना है इसकी डेंसिटी बाकी सारी की सारी चीजों से ज्यादा होती है, तो मोल्टन आयरन नीचे कलेक्ट हो जाता है। जब हम इसको ओपन करते हैं तो यहां से मोल्टन आयरन बाहर निकल आता है। जहां कहीं भी डालना है इस मोल्टन आयरन को आप यूज कर सकते हैं। तो that is the use of the thermite process और thermite welding. Okay, good morning Pritam, कैसे हो? अब मैं कैसे पहचानूंगा आप मुझे बताओ। अच्छा, आपने आपको पहचाना या नहीं पहचाना, प्लीज स्पैम मत करो। क्लास स्टार्ट हुई थी दस बजे बेटा।
ठीक है बेटा, अगर मान लीजिए मुझे दो आयरन के पीसेस को जोड़ना है तो वहाँ पे सॉलिड आयरन डाल के तो जोड़ नहीं पाऊँगा ना, लेकिन अगर मैं एक मोल्ड बना के, जैसे यहाँ पे ये मोल्ड बना हुआ है, इस मोल्ड को बना के इसके अंदर मोल्टन आयरन फिल कर दूँगा तो मोल्टन आयरन दो आयरन के पीसेस को जोड़ सकता है ना, तो इसलिए मोल्टन आयरन यूज होता है। ओके क्लियर? तो that's what we have as the thermite process. और जो एक्चुअल प्रोसेस है आयरन के एक्सट्रैक्शन का, that is with a blast furnace. This is the blast furnace that we are going to use. अब जब हम इस ब्लास्ट फर्नेस की बात करते हैं तो ब्लास्ट फर्नेस के अंदर हमारे पास क्या-क्या प्रोसेसेस इन्वॉल्व हैं, ठीक है। जब हम इस ब्लास्ट फर्नेस की बात करते हैं तो we generally say blast furnace is a huge pear shaped furnace, 20 metre लंबा यानी कि नियर अबाउट 60 फुट ऊँची। अब अगर 60 फुट की बात करें तो करीब करीब 7 स्टोरी बिल्डिंग जैसा, छह सात मंजिला इमारत जितनी ऊँची ये ब्लास्ट फर्नेस है। अब इस 7 मंजिला इमारत के अंदर हमारे पास यहाँ पर यह है एक ऊपर का सरफेस है, this is a cup and cone arrangement. यहाँ पे हमारे पास डाला है charge, this is the charge, ठीक है। ब्लास्ट फर्नेस का मैं अपनी तरह से डायग्राम बनाऊँ, नहीं यहीं पे ही बना रहे हैं दो। चलिए यहाँ पे हमारे पास ब्लास्ट फर्नेस है, यहाँ पर हम इसके अंदर ऊपर चार्ज डालते हैं, जिसके अंदर हम चार्ज के अंदर क्या है, ओर है, कोक है और लाइमस्टोन है। यहाँ पर ये जो लाइमस्टोन है, limestone is calcium carbonate. Now this is what we have as the flux, ठीक है। Calcium carbonate is the flux for this particular reaction, this is the flux, ठीक है। और यहाँ पर हमारे पास जो कोक है, ड्रिंकिंग वाली कोक नहीं है, कार्बन है ये, that is carbon, that is the reducing agent, ठीक है। तो this is what we have as coke, the flux, the reducing agent and of course the iron ore Fe2O3, ठीक है। अब इस फर्नेस को ब्लास्ट फर्नेस क्यों कहते हैं? Because this blast furnace functions with a blast of hot air. यहाँ पे नीचे से एक ब्लास्ट ऑफ हॉट एयर आता है। अब ये हॉट एयर का जो ब्लास्ट आता है, ऊपर से जो कार्बन नीचे आ रहा है, ये कार्बन यहाँ पे इस कंबशन जोन के अंदर इस ब्लास्ट की वजह से बर्न करना शुरू कर देता है। इसको मैं रेड से ले लेता हूं, ठीक है। तो this is what we have as the combustion zone. Combustion zone के अंदर क्या होता है? Carbon reacts with zone of combustion में carbon reacts with oxygen to form carbon dioxide. और यहाँ पर ये बहुत ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस कर देता है। टेम्परेचर बिकम्स 2173 केल्विन, यानी कि 1900 डिग्री सेल्सियस तक ये टेम्परेचर पहुँच जाता है। फिर ये जो ब्लास्ट है ये आगे बढ़ता है, यहां पे हमारे पास आ जाता है slag formation zone. Slag formation zone में क्या होता है? स्लैग फॉर्मेशन के अंदर कैल्शियम कार्बोनेट रिएक्ट करके डिकम्पोज करके कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड बना देता है। ये एंडोथर्मिक रिएक्शन है और क्योंकि ये एक एंडोथर्मिक रिएक्शन है तो टेम्परेचर पंद्रह सौ तिहत्तर केल्विन, ये, ये बारह सौ तिहत्तर, तिहत्तर केल्विन पर रिड्यूस हो जाता है, तो टेम्परेचर डिक्रीजेज। और यहां पर कैल्शियम ऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड ये सिलिका के साथ रिएक्ट करके फ्यूजिबल स्लैग बना देता है। तो this is what we have as the slag formation zone. इसके ऊपर हमारे पास रिडक्शन जोन है। रिडक्शन जोन के अंदर ये जो Fe2O3 है ना, ये रिएक्ट कर जाता है कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ to form Fe plus carbon dioxide. तो यहां पे रिडक्शन जोन के अंदर it forms iron and carbon dioxide. ये जो आयरन यहां पे बन रहा है ना, इस आयरन को कहा जाता है स्पॉन्जी आयरन। ये जो आयरन यहां पे बनता है ना, iron in reduction zone, this is called the spongy iron. इसे स्पॉन्जी आयरन क्यों कहते हैं? क्योंकि यहां पर हमारे पास जो आयरन ब्लॉक है ना, वो आयरन ऑक्साइड का जो ब्लॉक है उसमें से ऑक्सीजन तो निकाल दिया, अब आयरन आयरन रह गया, तो काफी स्पॉन्जी बन जाता है, काफी पोरस बन जाता है, क्योंकि बीच में से ऑक्सीजन निकाल दी। अगर आप इसका एक आइडिया लेना चाहते हैं ना, तो आप एक काम कीजिए, आप लोहे का वो जो झामा होता है ना, जो बर्तन साफ करने वाला लोहे का झामा होता है, उसको आप अच्छी तरीके से मिट्टी में भर दीजिए, मिट्टी भर दीजिए उसके अंदर और मिट्टी को सूखने दीजिए, पूरा का पूरा सॉलिड ब्लॉक बन जाएगा, पूरा का पूरा फिल्ड है, सॉलिड ब्लॉक है। एंड then अब उस मिट्टी को पानी का पाइप ऐसे चला दीजिए तेजी से प्रेशर के साथ, धीरे धीरे वो मिट्टी सारी की सारी निकलनी शुरू हो जाएगी और आपको पोरस झामा वापस मिल जाएगा, पोरस थिंग वापस मिल जाएगी। बिल्कुल उसी तरीके से आयरन ऑक्साइड के साथ होता है। यहाँ पे हमारे पास आयरन ऑक्साइड का पूरा का पूरा ब्लॉक है और यहाँ पे हम प्रेशर से कार्बन मोनोऑक्साइड डाल रहे हैं। इस कार्बन मोनोऑक्साइड ने सारा का सारा ऑक्सीजन बाहर निकाल दिया और हमारे पास ये पोरस आयरन का स्केलेटन बच गया। तो that is what we have as spongy iron. Okay, अब ये जो स्पॉन्जी आयरन बन गया, उसके बाद आगे, आगे गैसेस निकलती हैं और बाहर निकल जाती है हॉट गैसेस। यहाँ पे जो और निकल रहा है उसके अंदर मॉइस्चर। बीच में मैंने जानबूझ के ये फ्यूजन जोन छोड़ दिया था भाई, यहां से पूरा जो ये आ रहा है ना स्पॉन्जी आयरन, जब वो यहां पे इस जोन में आता है ना, तो इस जोन में spongy iron because of the high temperature melt हो जाता है और ये लिक्विड आयरन में कन्वर्ट हो जाता है। और this is what we call as the fusion, this is what we have as fusion zone. तो फ्यूजन जोन के अंदर आयरन बिकम्स मोल्टन। अब ये नीचे आके जाके यहाँ पे आयरन गिरता है और नीचे लिक्विड आयरन आ जाता है, ऊपर स्लैग बन जाता है। स्लैग यहाँ पे क्या है? Calcium silicate. ये कैल्शियम सिलिकेट ऊपर यहाँ पे स्लैग बना देता है, जिसको ऊपर से स्लैग निकाल देते हैं, नीचे से मोल्टन आयरन निकाल देते हैं। अब ये जो मोल्टन आयरन है ना, इसको बड़े-बड़े ब्लॉक्स में डाला जाता है। Now these blocks they appear, उसके अंदर बना दिया, उसके, उसके मोल्ड्स बना दिए जाते हैं। That's what we call as the pig iron. Pig iron को मेल्ट करके कास्ट कर देते हैं तो वो कास्ट आयरन बन जाता है, उसके आगे उससे स्टील बना देते हैं, उससे आगे उसकी और चीजें बना देते हैं। That is how we are. मैं क्या बोल रहा हूं, आप क्या नहीं समझ पा रहे हैं बेटा, ये बताओ।
यार एक बात बताओ, अपने प्यार का इजहार करने के लिए आपको मेरी क्लास मिलती है और कोई जगह नहीं मिलती? ओके भैया, लाइक को इंक्रीज करो यार। एक यहाँ पे भी ये रिफ्रेश नहीं हो रहा है, बार बार मुझे लाइक को रिफ्रेश करने के लिए बार बार मुझे रिफ्रेश करना पड़ रहा है। ठीक है, जल्दी जल्दी लाइक इंक्रीज करते चले जाओ भाई, नालायक मत बनो, लायक बनो। Increase the number of likes. Okay, so that was extraction of iron from its oxide and that is through the blast furnace. ये सारे के सारे रिएक्शंस है ब्लास्ट फर्नेस में जो हो रहे हैं। Molten iron is heavier than from the molten stack. So the two liquids are periodically tapped off. The molten iron tapped off from the from the furnace is solidified into blocks called pigs. उसे पिग आयरन कहते हैं। ये रहे सारे के सारे reactions in the extraction of iron. ठीक है, चलिए। Iron obtained from the blast furnace contains about 4% of carbon and many other impurities in smaller amount. Silica, sulfur हो सकता है, phosphorus हो सकता है, silicon, manganese हो सकता है. This is known as the pig iron. It can be molded into variety of shapes. ठीक है. Cast iron is different from pig iron, is made by melting pig iron with scrap iron and coke using hot air blast. It has slightly lower carbon content, near about 3% है. तो cast iron और pig iron exactly same नहीं है, इसके अंदर थोड़ा सा कम कार्बन कंटेंट है and it is extremely hard and brittle. ठीक है, कास्ट आयरन के अंदर जब हम हथौड़ियों की बात करते हैं, हथौड़ी कास्ट आयरन की बनी होती है। अगर हम जो हैवी मटेरियल्स की बात करते हैं, जैसे कि आपके घर में जो कुक ये जो होता है गैस स्टोव होता है, जिस चीज को भी ब्रेक होने के बाद जोड़ा नहीं जा सकता लेकिन बहुत हार्ड रखा जाता है, वो सारा का सारा कास्ट आयरन का बना होता है। ठीक है, Wrought iron or the malleable iron is the purest form of commercial iron and is prepared from cast iron by oxidizing impurity in a reverberatory furnace. Reverberatory furnace का मतलब Bessemer's furnace. तो Bessemer's furnace को multiple uses में use किया जाता है, सिर्फ कॉपर बनाने के लिए यूज नहीं होता। Bessemer's furnace is also used in preparation of steel and wrought iron. Depending on the air blast, air का अमाउंट कंट्रोल कर लीजिए, आपको अलग-अलग तरीके से मिलता चला जाता है। ठीक है, thank you बेटा अमन। अंजलि कुमारी कह रही है कि I am not Anjali. कोई बात नहीं, आप अंजलि नहीं है, कोई भी हो रहा हो तो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, okay, so that's what we have as the extraction of iron. तो कॉपर का एक्सट्रैक्शन हम ऑलरेडी कर चुके हैं। This is what we have as the extraction of copper. Now we are going to talk about a little about the extraction of zinc from zinc oxide. Zinc oxide का रिडक्शन हम कोक से कर देते हैं, कार्बन से। The temperature in this case is higher than that in case of copper. For the purpose of heating the zinc oxide, the oxide is made into briquettes with the coke and clay.
Carbon monoxide बना के the metal is distilled off and collected by rapid chilling. ठीक है, यहां पर हम जिंक सल्फाइड को कंसंट्रेट कर सकते हैं यूजिंग फ्रॉथ फ्लोटेशन प्रोसेस। ठीक है, अब ये क्वेश्चन है, why does it not take place at room temperature? इसकी एक्टिवेशन एनर्जी यार, it requires high activation energy. हाँ बेटा आज हम खत्म कर देंगे इनके एनर्जी। ओके, अब हम बात कर रहे हैं इलेक्ट्रोलिटिक रिडक्शन की। अभी हमने थर्मोडायनेमिक्स में हमने कार्बन रिडक्शन मेथड की बात की, अब हम बात करेंगे इलेक्ट्रोलिटिक रिडक्शन की। एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम को इस प्रोसेस से एक्सट्रैक्ट नहीं किया जा सकता क्योंकि एल्यूमिनियम कार्बन के साथ रिएक्ट करके एल्यूमिनियम कार्बाइड बना देता है। सो एल्यूमिनियम को एक्सट्रैक्ट करने के लिए use Hall Héroult's process, Hall Héroult's process, जहां पर हम एल्यूमिनियम ऑक्साइड का इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं। ठीक है, अब देखो हमारे पास ये जो यहां पर मोल्टन एल्यूमिनियम, ये जो हमारे पास है ना, ये यहां पर ओर, यहां पर हमारे पास ये जो अंदर ओर है, यहां पर this is what we have as the cryolite along with aluminium oxide. अब यहां पे जब हम फ्लक्स की बात करते हैं तो this is cryolite और इसके अंदर हम कैल्शियम फ्लोराइड भी डाल देते हैं, C A F two. Fluorite is also added into it. अब फ्लोराइड का काम क्या है? To reduce the melting point of the ore and to make it more conducting. ये एनसीईआरटी की एग्जैक्ट लाइन है और ये एग्जामिनेशन में डायरेक्टली पूछी जा चुकी है और जा सकती है। तो this is what we have is cryolite with aluminium oxide. ये हमारे पास है। अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम ये भी कह सकते हैं कि यहां पर aluminium oxide is actually dissolved in cryolite और डिसॉल्व्ड इन फ्लक्स, क्योंकि 95% ये क्रायोलाइट और 5% ये है बस। एल्यूमिनियम ऑक्साइड सिर्फ यहाँ पे 5% है, जिसको हम बार बार ऐड करते चले जाते हैं। एल्यूमिनियम जैसे जैसे निकालते चले जाते हैं, एल्यूमिनियम ऑक्साइड इसमें ऐड करते चले जाते हैं। अब एक और चीज है, बहुत इंपॉर्टेंट सी बात, Molten aluminium is obtained at the negative terminal. Molten aluminium is obtained at the negative terminal. लेकिन साथ ही साथ हमारे पास होता है ना, ये जो ऑक्सीजन है, ये जो ऑक्साइड है ना, ये कार्बन के साथ रिएक्ट कर जाता है। और ये जो हमारे पास कॉपर, ये जो कार्बन के जो हमारे एनोड्स हैं, पॉजिटिव टर्मिनल्स हैं, वो धीरे धीरे कंज्यूम होते चले जाते हैं। एनसीईआरटी में सीधा सीधा लिखा है, for each KG of aluminium produced, 0.5 kg of graphite और कार्बन is consumed. ठीक है, तो ये जो कार्बन के जो इलेक्ट्रोड्स हैं, ये जो एनोड्स हैं, they need to be replaced after some time. तो that is what we have as the extraction of aluminium. हाँ, तो एल्यूमिनियम सॉफ्ट मेटल होता है तो उसका सॉफ्टनेस और हार्डनेस का यहां पे क्या मतलब है? How does hardness and softness matter here? Ambar Yasin, हाँ एल्यूमिनियम सॉफ्ट मेटल है मान लिया, पर उसका यहां से क्या लिंक है? आर आर बेटा, if anybody is disturbing you simply block that person, don't preach. Target aims, class में डिस्टर्बेंस एलिमेंट है, ब्लॉक करो। अब जैसे कि यहां पे Shah, Ash are you there, मुझे भी ब्लॉक करना पड़ रहा है वरना मैं किसी के मैसेज नहीं देख पाऊंगा। अब देखो मैंने सारे के सारे फालतू लोगों को ब्लॉक कर दिया, अब यहाँ पे चैट रोल नहीं कर रही जैसे भागती है। अब मैं आराम से आपके एक बार आप मैं डाउट पूछिए, मैं डाउट बता दूंगा आपको। Hello Ankit, how are you? चलिए, so that's what we have as the Hall-Héroult process, and this is what we have as a more beautiful diagram of this process. Clear? चलिए, आ, ये रहा। अब आ जाते हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस के ऊपर जिसे हम कहते हैं refining of the metal, metal refining. ठीक है, जब मेटल रिफाइनिंग की बात करते हैं तो what are the various processes for the metal refining. ठीक है, बड़े मजेदार से प्रोसेस है, distillation, liquation, electrolysis, zone refining, vapour phase refining and chromatographic methods, जिनकी हम बात करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले इन मेथड्स की बात करें। सबसे पहला मेथड है हमारे पास distillation. Distillation, yes, distillation is used for low boiling metals like zinc, cadmium and mercury. अगर आपको याद हो तो पीरियोडिक टेबल के अंदर ये जो ट्वेल्थ ग्रुप है इसको हम बोलते हैं वोलाटाइल मेटल्स। ये काफी कम लो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होता है, तो इसको हम एज अ डिस्टिलेशन के थ्रू प्योरीफाई कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास रिटॉर्ट है जिसको हमने हीट किया, हीट करने के बाद जो वेपराइज मेटल है उसको रैपिडली कूल कर दिया, जिसे हम शॉक कूलिंग कह देते हैं। तो ये सॉलिडिफाई हो जाता है और इस तरीके से हम मेटल को एक्सट्रैक्ट कर पाते हैं। तो that is what we have as distillation method. ठीक है, zinc is purified by distillation, याद रखना इस बात को। Then we have liquation.
Liquation method is used when the metal and impurity have a large melting point difference, यानी कि this way it is separated from higher melting impurities. अब यहां पे क्या करते हैं, हमारे पास ये स्लोपिंग हर्थ है, यहां से हम इंप्योर मेटल डालते हैं, इसको हीट करते हैं। जब इंप्योर मेटल डाल के उसको हीट करते हैं तो मेटल तो नीचे, अ, आ जाता है लिक्विफाई होके, इंप्योरिटीज पीछे रह जाती हैं। तो इस तरीके से हम मोल्टन मेटल को इंप्योरिटी से सेपरेट कर देते हैं। Liquation is used for low melting metals. This is used for low melting metals. And these metals are lead and tin. तो लेड और टिन को प्योरीफाई करने के लिए लिक्वेशन मेथड यूज कर लिया जाता है। तो liquation method is used to purify metals like lead and tin. इसके बाद हमारे पास आ जाता है इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग। इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग बहुत ज्यादा मेटल्स के लिए इस्तेमाल की जा सकती है, लेकिन मेनली ये कॉपर के लिए इस्तेमाल की जाती है और ये बड़ी मजेदार सी चीज है। इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग के अंदर हमें ये पार्ट ध्यान रखना पड़ता है कि अगर हमारे पास जो इलेक्ट्रोड्स हैं उसी मेटल के बने हैं, जो मेटल हमारे पास सॉल्यूशन के अंदर है, then in that case cathode पर डिपोजिशन हो जाता है, एनोड कंज्यूम हो जाता है और इलेक्ट्रोलाइट कंसंट्रेशन सेम रह जाता है। तो यहां पर हम इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग यूज कर रहे हैं कॉपर की। तो यहां पर जब हम बात करते हैं एनोड की, तो एनोड इज इंप्योर और बेसेमराइज्ड कॉपर, इंप्योर कह लो या फिर बेसेमराइज्ड कॉपर कह लो, तो दैट इज द एनोड, ठीक है। Cathode is the strip of pure copper, ठीक है। प्योर कॉपर की स्ट्रिप को हम कैथोड बना देते हैं। जो इलेक्ट्रोलाइट है, जो इलेक्ट्रोलाइट है, electrolyte is acidified copper sulphate solution. Copper का सॉल्ट होता है, कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन हमारे पास आ जाता है द इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है। अब जब हम यहां पर इसका इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं तो बड़ी मजेदार सी बात है, एनोड इज कंज्यूम्ड, ठीक है, cathode becomes thick, anode is consumed, cathode becomes thick, ठीक है, इलेक्ट्रोलाइट डज नॉट चेंज, इसके कंसंट्रेशन में कोई चेंज नहीं होता, ठीक है, and impurities are collected as anode mud. ठीक है, impurities are collected as anode mud. अब यहां पे इस प्रोसेस को करने के बाद ये एनोड मड को बेच दिया जाता है और एनोड मड को बेचकर इस पूरे के पूरे प्रोसेस की कॉस्ट निकल आती है और साथ ही साथ कुछ प्रॉफिट भी हो जाता है, because anode mud contains silver, gold, platinum, यानी कि these unreactive rare and precious metals are obtained from this anode mud. ठीक है, तो ये हमारे पास आ जाता है इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग ऑफ कॉपर। ठीक है बेटा, बिस्मथ इतना अमाउंट में प्रोड्यूस ही नहीं किया जाता जिसके लिए हम इतने बड़े प्रोसेस का इस्तेमाल करें। बाकी मुझे बिस्मथ का नहीं अंदाजा कि बिस्मथ यूज कर सकते हैं या नहीं कर सकते, लेकिन बिस्मथ को क्यों यूज करेंगे हम? So that's what we have as electrolytic refining. ठीक है, अब हमारे पास फेमस सा मेथड आ जाता है, वेरी वेरी फेमस मेथड, जिसे हम कहते हैं zone refining. Zone refining, zone refining का प्रिंसिपल क्या है? Principle of zone refining. Zone refining का प्रिंसिपल ये है कि the impurities are more soluble in molten metal than solid. ठीक है, तो ये इस जोन रिफाइनिंग का प्रिंसिपल है। हम यहाँ का क्या करते हैं, जैसे ये मुझे ये वाला डायग्राम पता नहीं समहाउ ज्यादा पसंद नहीं है। हमारे पास ये मेटल रॉड है, ठीक है, अब इस मेटल रॉड के ऊपर हम एक सर्कुलर हीटर लगा देते हैं। This is what we have as a circular heater on the rod. ठीक है, अब इस सर्कुलर हीटर को इस साइड मूव किया जाता है। अब देखो यहां पे ग्रेविटी का कोई रोल नहीं है। The circular heater is at a temperature slightly higher than the melting point of the metal. Metal के मेल्टिंग पॉइंट से थोड़ा सा ज्यादा इसका टेम्परेचर रखा जाता है सर्कुलर हीटर का, तो ये हमारा मेटल मेल्ट हो जाता है। अब इस हीटर को यहां पे इस डायरेक्शन में जब मूव करते हैं तो इस हीटर के साथ साथ इंप्योरिटीज मूव करना शुरू कर देती है, क्योंकि मोल्टन मेटल यहां पे चल रहा है। मेटल मेल्ट होता है, ठीक है, फिर धीरे धीरे सॉलिडिफाई होना शुरू होता है। जब सॉलिडिफाई होता है तो इंप्योरिटीज साथ में सॉलिडिफाई नहीं होती, लिक्विड मेटल के साथ इंप्योरिटी मूव करती चली जाती है और अल्टीमेटली सारी की सारी इंप्योरिटी यहां पे इकट्ठी हो जाती है, जिसको यहां पे कट करके निकाल दिया जाता है।
जोन रिफाइनिंग उन मेटल्स के लिए यूज होता है जहां पे मेटल्स की अपने आप में कोई कॉस्ट नहीं है, लेकिन हां उनके जो प्योरीफाइड मटेरियल है उसकी कॉस्ट है। जैसे सिलिकॉन, अब सिलिका से सिलिकॉन बनता है, सिलिकॉन की अपने आप में कोई कॉस्ट नहीं है, पर हां प्योरीफाइड सिलिकॉन की कॉस्ट है। तो जोन रिफाइनिंग यूज किया जाता है टू ऑब्टेन सेमीकंडक्टर मटेरियल्स। आज की सिचुएशन ये है कि I think zone refining जहां पर हो रही है, आज जोन रिफाइनिंग के जितने भी प्लांट्स हैं वो सारे के सारे ओवरड्राइव में चल रहे होंगे, क्योंकि इस लॉकआउट ने, इस लॉकअप ने, जो इतना भी हमारा था ना लॉकडाउन जो चल रहा है, that is, that has created a scarcity of silicon. आज की तारीख में जितने भी इलेक्ट्रॉनिक्स गुड्स हैं उनकी कॉस्ट एक्चुअली बढ़ गई है। क्यों? क्योंकि उनकी डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ गई है। So that is what we have as the semiconductor materials, जिसके लिए हम जोन रिफाइनिंग यूज करते हैं। ठीक है, तो this is what we have as the principle of zone refining. Another is called the vapor phase refining. Vapor phase refining. Vapor phase refining में सीधी सी बात यह है कि जो मेटल है उसको एक इजीली वेपराइजेबल स्टेबल कंपाउंड के अंदर कन्वर्ट कर दिया जाता है, जिसे डिकम्पोज करके वापस हम मेटल ले लेते हैं। This method, the metal is converted into its volatile compound which is collected and decomposed to give pure metal. ठीक है, तो अब इसकी दो रिक्वायरमेंट है वेपर फेज रिफाइनिंग के लिए। हमारे पास दो रिक्वायरमेंट है जाती है। पहली, the metal should form a volatile compound which with an available reagent. Volatile compound बनना चाहिए जिसको हम वेपराइज करके एक अवेलेबल रिएजेंट के साथ बना सकें। The volatile compound should be easily decomposable so that the recovery is easy. तो ये दो चीजें हमें चाहिए। जब हम यहां पे बात करते हैं वेपर फेज रिफाइनिंग की, तो वेपर फेज रिफाइनिंग हमारी मेनली यूज होती है दो सब्सटेंसेस के लिए। हमारे पास यहां पे हमें दो प्रोसेस करने हैं। पहला प्रोसेस जो हम कर रहे हैं that is called Mond's process. Mond's process, Mond's process के अंदर हमारे पास है निकल का प्योरिफिकेशन मेथड, यानी कि इस निकल को हम क्या करते हैं, हमारे पास निकल है, इसको कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ रिएक्ट करवाया जाता है एट नियर अबाउट 50 डिग्री सेल्सियस। ये देखो 50 डिग्री सेल्सियस के करीब है, 50 डिग्री सेल्सियस। तो ये निकल टेट्राकार्बोनाइल बना देता है। Now nickel tetracarbonyl is stable and it is volatile. अब इसको हम ट्रीट कर देते हैं नियर अबाउट 250 डिग्री सेल्सियस पर, करीब करीब 250 डिग्री सेल्सियस पर। और 250 डिग्री सेल्सियस पर जब हम इसको ट्रीट करते हैं तो ये वापस निकल और कार्बन मोनोऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है। कार्बन मोनोऑक्साइड को रीयूज कर लेते हैं, प्योर निकल हमें मिल जाता है। तो ये है हमारे पास वेपर फेज रिफाइनिंग, जिसे हम कहते हैं मॉन्ड्स प्रोसेस। आज की तारीख में हम मॉन्ड्स प्रोसेस यूज नहीं करते, निकल को भी इलेक्ट्रोलिटिकली रिफाइन कर देते हैं। बट ठीक है, ये ऑब्सोलीट मेथड हो चुका है, बट फिर भी हम स्टडी कर सकते हैं कि वेपर फेज रिफाइनिंग इसके लिए यूज किया जाता था।
दूसरा हमारे पास है Van Arkel de Boer's method. Van Arkel de Boer's method है फॉर जिरकोनियम एंड टाइटेनियम के लिए, ठीक है। अब यहां पर दिस जिरकोनियम और titanium they are treated with iodine. Iodine के साथ जब ट्रीट करते हैं तो this is going to become zirconium iodide, ठीक है। Now this zirconium iodide, यहां पे इसको this is decomposed on a tungsten filament. W is wolfram, tungsten, at a temperature of something like, uh, 2000 degree Celsius, जहां पर यह जिरकोनियम में और वापस आयोडीन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो that is what we have as the zone, that is what we have as the Van Arkel de Boer's method. यानी कि यहां पे वैन आर्कल मेथड भी बोला जाता है, वैन आर्कल डी बोर्स मेथड भी यही है। तो this is what we use in vapour phase refining. Is that clear? ठीक है बेटा, प्रोसेस तो आते ही रहते हैं, रिएक्शंस तो आते रहते हैं। हाफनियम के लिए बेटा हाफनियम रेडियो एक्टिव है, हाँ वो भी इसी तरीके से रिफाइन किया जा सकता है, लेकिन वो रेडियो एक्टिव होने की वजह से इतना ज्यादा उसको रिफाइन करने की कोशिश करते नहीं है। Hafnium is mainly where is it used? Hafnium तो कहीं यूज होता नहीं है, ठीक है। Then we have chromatographic method. अब क्रोमेटोग्राफिक मेथड की जब हम बात करते हैं ना, तो यहाँ पे जो भी कुछ कभी भी सेपरेट नहीं हो सकता उसको क्रोमेटोग्राफिक मेथड से सेपरेट कर देते हैं। जैसे कि लैंथेनॉइड्स और एक्टिनॉइड्स को सेपरेट करने के लिए हम क्रोमेटोग्राफिक मेथड का इस्तेमाल करते हैं। अब क्रोमेटोग्राफी अपने आप में कोई एक प्रोसेस नहीं है। क्रोमेटोग्राफी के अंदर हमारे पास सब्सटेंसेस की कुछ और जितनी भी प्रॉपर्टीज हैं, कितनी भी फिजिकल प्रॉपर्टीज का जो डिफरेंस है या केमिकल प्रॉपर्टी का डिफरेंस भी हम क्रोमेटोग्राफिक प्रोसेस के लिए यूज कर लेते हैं। तो chromatography is a big method जो सारे के सारे प्रोसेसेस को एक साथ यूज कर लेता है। तो that is what we have as chromatographic methods, ठीक है। बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, तो हमने सारे के सारे सेपरेशन टेक्निक्स की बात की, हमारे पास सारे के सारे मेटल्स हैं, बहुत सारे यूजेस हैं इन मेटल्स के। I think अब मेटल्स के यूजेस क्या मैं आपको बताऊंगा, आपको बहुत अच्छी तरह पता है, ठीक है। और इसी के साथ we have just finished off with the chapter called metallurgy. अब इसके क्वेश्चंस आपको करने हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस अब हमें करने हैं, हमें बहुत सारी। अच्छा हाँ, कल की क्लास में, कल मॉर्निंग 10 बजे we are going to do the questions, NTA अभ्यास के क्वेश्चंस हम करने वाले हैं of alkyl and of alcohol, phenol and ethers, क्योंकि अल्कोहल, फिनॉल एंड ईथर का आपका टेस्ट होने वाला है ना, तो अल्कोहल, फिनॉल, ईथर के सारे के सारे क्वेश्चंस हम करने वाले हैं कल सुबह दस बजे। तो एनटीए अभ्यास के क्वेश्चंस हैं, मिस मत कीजिएगा, खूब सारी प्रैक्टिस करेंगे, बहुत ज्यादा रिक्वायर्ड है, सो that आप कल के टेस्ट में अच्छे नंबर ले सके। दस से बारह हमारा ये सेशन है, उसके बाद आपका तीन बजे टेस्ट है जिसमें आप करने वाले हैं alcohol, phenols and ether. Is that clear? So tomorrow we have this session on special class as well as on YouTube. तो दोनों ही जगह हम ये सेशन करेंगे, क्वेश्चंस वाले सेशंस हम दोनों जगह एक साथ करते हैं, तो आपको जहां पे कंफर्टेबल लगे आप ज्वाइन कर सकते हैं। Is that clear? So that is what we have for tomorrow. NTA अभ्यास के टेस्ट पेपर्स हमारे पास हैं। समर्पण बैच चल रहा है हमारा। समर्पण बैच के अंदर क्लास ट्वेल्थ और नीट का है, नर्चर बैच है, बिग अनाउंसमेंट है, बहुत बड़ी हमारा बम्पर ऑफर चल रहा है जिसके अंदर आप बारह महीने के कोर्स में पंद्रह महीने और चौबीस महीने के कोर्स में अट्ठाईस महीने आपको मिल रहे हैं, यानी कि आपके अगले एनटीए, अगले neet exam यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी टू के एग्जाम तक की गारंटी हो जाती है और ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के एग्जाम की भी गारंटी हो जाती है। तो इसलिए अभी इमीडिएटली ज्वाइन कर लीजिए, वेट मत कीजिए कि हम एक सेशन को हम चाहते हैं कि पूरा एग्जाम तक चले, तो अगर एग्जाम डिले हो गए तो एक महीने बाद लेंगे, ऐसे चक्कर में मत पड़िए, अभी ले लीजिए। वी आर टेकिंग केयर कि आपके neet exam तक आपका सब्सक्रिप्शन वैलिड रहे। So quickly, quickly join with us, use the code AVLive and join with us. NEET UG का बम्पर ऑफर है हमारे पास, सारे के सारे सेशंस चल रहे हैं और यहां पर हम आपको फाइनेंशियल असिस्टेंस भी दे रहे हैं, यानी कि आपके लोन्स का भी इंतजाम किया जा रहा है। तो आप अब चिंता मत कीजिए, फटाफट ज्वाइन कर लीजिए, टाइम वेस्ट बिल्कुल मत कीजिए। क्लियर? बोर्ड एग्जामिनेशन हो सकता है कैंसिल हो जाए, लेकिन एंट्रेंस एग्जामिनेशन तो कैंसिल नहीं हो सकते ना, वो तो होने ही है, वरना एडमिशन कैसे देंगे। तो इसलिए just don't worry about it, go ahead and take the admission here. और आप ज्यादा स्कॉलरशिप चाहते हैं तो Unacademy Combat के साथ आ जाइए, you are going to get best of the scholarships, ठीक है ना। Unacademy चैंप्स नाइन्थ मई को है। That is going to be the gateway for NEET UG 2021. Enroll for free scholarships मिलेंगे। Unacademy Champs के students को best of the best process मिल जाते हैं, best of the best methods मिल जाते हैं, personal mentorship from top educators. Clear? So that's what you have. This is panel 4 mentors, Anand Mani sir, Vishal Vivek Tiwari sir, Mahendra Singh sir, Anurag Tiwari and Ritu Ratewal ma'am. So these are the people who are going to guide the panel 4. That is one set of the students. Panel 1, Prateek Jain, Ramesh Sharda, Ramit Gupta, Sandeep Naudiyal, Ajay Kumar Mishra and Shubhkaran Chaudhary. These are the people who are going to be guiding another set of students. Panel 2 mentors, Ashish Diwan sir, Chandramouli Maurya, S K Singh, Saurabh Sharma, Vishal Kaushal Nama and Nishant Varshney sir. They are going to guide another set of students. Panel 3 mentors, Mayank Joshi, Girija Shankar Tiwari, Pranav Pundrik, Ashish Bansal, Ravi Prakash, Pankaj Talwar. These are going to guide another set of students. So that is what we have as the various set of the students जो आपको मिल सकते हैं अगर आप क्लियर करते हैं unacademy चैंप्स का टेस्ट। तो बहुत बेहतरीन ऑफर है, ज्वाइन देम। अगर आपसे कोई पर्स कोई इनवाइट कोड पूछता है तो that code is AV live. Use the code AV live and join it. Telegram channel हमारा है unacademy NEET underscore official, जिसको आप ज्वाइन करके सब कुछ मिल जाता है। unacademy सब्सक्रिप्शन के अंदर आपको मिलता है unlimited access to best of the best teachers, आपकी पसंद के टीचर्स की क्लासेस की unlimited access, that is Unacademy subscription. Join with Unacademy subscription. और हाँ, आज साढ़े तीन बजे हमारी एक स्पेशल क्लास है about the alkyl and aryl halides. तो आप उस स्पेशल क्लासेस को जरूर ज्वाइन कीजिएगा और वो स्पेशल क्लास बिल्कुल प्लस कोर्स की तरह चलेगी। इनफैक्ट मेरे प्लस कोर्स के अंदर एक छोटा सा टॉपिक रह गया जो कि मैं यहां पर कवर करवा रहा हूं। तो अगर आप प्लस कोर्स का फील लेना चाहते हैं तो आज साढ़े तीन बजे जरूर ज्वाइन कीजिएगा स्पेशल क्लास को, जिसके अंदर हम अल्काइल एंड अराइल हैलाइड्स के रिएक्शंस विद मेटल्स करने वाले हैं और अराइल हैलाइड के प्रोसेस को करने वाले हैं, यानी कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट पूरा डिटेल में हम करने वाले हैं। तो जस्ट ज्वाइन देयर, मजा आएगा, अच्छा लगेगा। अगर आपको कोई डाउट है तो वहां पर आप क्लियर कर सकते हैं। क्लियर? तो that is what we have as Unacademy subscription. उसका फील आपको यहां पर मिल जाएगा, साढ़े तीन बजे जरूर ज्वाइन कीजिए। तो इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं through the Unacademy app. Clear? And use the code AV live. AV live code use करने से आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा और साथ ही साथ आपको बेनिफिट भी मिलेंगे। सो, आप जा सकते हैं आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के लिए। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन, बेटा iconic subscription is something like winning the Unacademy champs scholarship, क्योंकि यहां पर भी आपको मिलते हैं personal coach, study planner, expert guidelines and test analysis. तो that is what we have as the iconic subscription. मैं तो हमेशा यही कहता हूं कि अगर आपको लगता है कि आपको मोटिवेशन की कांस्टेंट जरूरत है और आप को कोई धक्का देने वाला होना चाहिए जिसके लिए कि आप परफॉर्म कर सकें, तो this is the course for you, the iconic subscription, जिसके अंदर जो एजुकेटर्स हैं आपको कॉन्स्टेंटली सुपरवाइज करते हैं, मॉनिटर करते हैं और आपको ये बताते रहते हैं कि आपको क्या करना चाहिए। तो this is what you are going to get, the personal coach, the study planner, expert guidelines and test analysis. Subscribe कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। थोड़ी देर के बाद यहाँ पे PDF Notes आप डाउनलोड कर लेंगे। थोड़ी देर बाद यहीं से इसी यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन से आप यूट्यूब नोट्स को, ये ये नोट्स को आप डाउनलोड कर सकते हैं। So go ahead, like and share and use the code AV live. कल की क्लास का ध्यान रखिएगा, कल हम करने वाले हैं खूब सारे एनटीए अभ्यास के क्वेश्चंस जो कि आपको आपके टेस्ट में बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे, किसी भी टेस्ट के अंदर आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। So go ahead, use the code AV live and join with us. ठीक है, मिलते हैं साढ़े तीन बजे स्पेशल क्लास में। Okay, bye bye, take care.